हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हैं आप सब ठीक होंगे। तो आज के करंट अफेयर टॉपिक में हम बात करने वाले हैं Awards and Honour 2022। जितने भी पुरस्कार और सम्मान हैं 2022 के, उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। सारे अगस्त से अक्टूबर तक की अपडेटेड लिस्ट है। इससे पहले की लिस्ट मैं ऑलरेडी दे चुकी हूँ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी या आई बटन में दे दूँगी, ज़रूर देखना उसको, क्योंकि छः महीने या फिर नौ महीने पहले का पूछा ही जाता है करंट अफेयर में। और आपको पता है आजकल करंट अफेयर बहुत ट्रेंडिंग पे चल रहा है, हर एग्जाम्स में करंट अफेयर से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और Awards and Honours से तो दो या तीन क्वेश्चंस तो आ ही जाते हैं। बहुत ही ट्रेंडिंग टॉपिक है ये वाला, तो लास्ट तक बने रहना, बिल्कुल ध्यान से सुनना, ठीक है। वीडियो स्टार्ट करते हैं। So the first question is, who has been honored with a Lifetime Achievement Award by President Joe Biden with the citation of with grateful recognition? ठीक है, किसको? अमेरिकी राष्ट्रपति। इससे हमें पता चल गया अमेरिकी राष्ट्रपति भी कौन है। ठीक है, अमेरिकी राष्ट्रपति जो है अपने जो बाइडेन ने विथ ग्रेटफुल रिकॉग्निशन से प्रतिष्ठित पत्र के साथ लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया किसको? डॉक्टर विवेक लाल जी को। तो डॉक्टर विवेक लाल जी कौन है? ये Indian origin General Atomic Global Corporation के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया डॉक्टर विवेक लाल जी को। ठीक, नेक्स्ट है अपना, in the big state category which state had been given the first prize award for Swachh Survekshan Gramin 2022। बड़े राज्यों की श्रेणी में स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 के लिए किस राज्य को प्रथम पुरस्कार प्रदान किया गया है? ठीक, तो ये किया गया है अपने तेलंगाना को। तेलंगाना को स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 से सम्मानित किया गया है। थोड़ा देखते हैं हम इसके बारे में। अगर हम बड़े राज्यों की बात करें तो स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 की जो लिस्ट जारी हुई थी उसमें पहले नंबर पे तेलंगाना है, सेकंड नंबर पे हरियाणा है, then third number पे तमिलनाडु है। और अगर हम छोटे स्टेट या फिर यूटीज़ की बात करें, हमारी यूनाइटेड टेरिटरीज केंद्र शासित की बात करें, अंडमान एंड निकोबार का फर्स्ट रैंक मिली है, दादरा एंड नागर हवेली एंड दमन एंड दीव को सेकंड रैंक मिली है। ठीक है, ये रैंक जानना बहुत जरूरी है, पूछा जा सकता है कि तेलंगाना के बाद दूसरा किसको मिला सर्वेक्षण अवार्ड, है ना, ऐसा पूछा जा सकता है। तो first Telangana, then Haryana, then Tamil Nadu. The first question is, who among the following has won the Shanmukh Art, Science, Technology and Research Academy, जिसको शास्त्र रामानुजन प्राइज बोलते हैं, फॉर 2022? निम्नलिखित में से किसने 2022 के लिए सन्मुख कला विज्ञान प्रौद्योगिक अनुसंधान अकादमी शास्त्रा रामानुजन पुरस्कार जीता है? ठीक है, योन किंग टैंग ने। अब ये योन किंग टैंग कौन है? ये जो यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया यूएसए की है, वहाँ के असिस्टेंट प्रोफेसर हैं ये। ठीक है, योन किंग टैंग, इनको शास्त्री अवार्ड मिला। ठीक है, नेक्स्ट है, इसके बारे में हम थोड़ा देखते हैं कि किसको मिला, कैसे मिला, किस वजह से मिलता है। यह प्रतिवर्ष गणित के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने वाले 32 वर्ष और उससे कम आयु वाले व्यक्तियों को मिलता है। मेनली ये मैथमेटिक्स के फील्ड में मिलता है, या तो 32 की एज होनी चाहिए या उससे कम होनी चाहिए, ठीक है। और ये पुरस्कार 2005 में शस्त्र द्वारा किया गया है, ठीक है, 2005 में शुरू हुआ था। और इस पुरस्कार की जो नगद पुरस्कार है, जो कैश प्राइज है, वो डॉलर टेन थाउजेंड है। तो इनको भी, ठीक है, इनको भी, युन किंग को भी डॉलर टेन थाउजेंड प्राइज मिला, ठीक है। और ये असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, तो ठीक। Next question is who has won United Nation Refugee Agency prestigious Nansen Award in October 2022? हर क्वेश्चन को ध्यान से सुनना, ठीक है, कुछ ना कुछ नया मिलेगा। और बहुत सारे अवार्ड एक इंसान को भी मिला है तो उसमें थोड़ा कंफ्यूज मत होना, मैं आराम से बताऊंगी आप लोग को। अक्टूबर 2022 में संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी, जितने भी रिफ्यूजीज होते हैं वो एजेंसी के द्वारा नानसेन पुरस्कार किसने जीता है, ठीक है, अपनी एंजेलिना मार्केल ने जीता है। थोड़ा इनके बारे में हम देखते हैं। 4 अक्टूबर 2022 को पूर्व जर्मन चांसलर थी ये, ठीक है, ये पूर्व जर्मन फॉर्मर जर्मन चांसलर थी एंजेलिना मार्केल। इनको संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी का प्रतिष्ठित नानसेन पुरस्कार जीता है इन्होंने, ठीक। उन्होंने 2015-2016 में जर्मनी में 1.2 मिलियन से अधिक शरणार्थियों को शरण चाहने वालों का स्वागत करने के लिए सम्मानित किया गया। इन्होंने जितने भी रिफ्यूजीज आए उनका welcome किया, इसीलिए इन्होंने बहुत सोशल वर्क किया, ठीक है, अच्छा काम किया इन्होंने काफ़ी, तो इसीलिए इनको नानसेन पुरस्कार जीता है इन्होंने, ठीक। नेक्स्ट है, Who among the following won the 2022 UNESCO Peace Prize for efforts to welcome refugees in August 2022? अगस्त 2022 में निम्नलिखित में से किसने शरणार्थियों के स्वागत के प्रयास के लिए 2022 का यूनेस्को शांति पुरस्कार जीता? ठीक है, देखो एक तो इन्होंने नानसेन पुरस्कार भी जीता है, दूसरा इन्होंने पीस प्राइज भी जीता है। ये सारे पुरस्कार इन्होंने इसीलिए जीते हैं क्योंकि ये पुरस्कार उन्हीं को दिए जाते हैं जिन्होंने देश के लिए कुछ काम किया हो, ठीक है, कुछ सोशल वर्क किया हो, कुछ बहुत ग्रेट वर्क किया हो, ठीक। तो ये पुरस्कार 2022 यूनेस्को पीस प्राइज भी एंजेलिना मार्केल को मिला है, ठीक। नेक्स्ट है, who has received the American Geophysical Union 2022 Devendra Lal Memorial Medal in August 2022? अगस्त 2022 में अमेरिकन भूभौतिकीय संघ का 2022 देवेंद्र लाल मेमोरियल मेडल किसने प्राप्त किया है? ठीक, रॉक्सी मैथ्यू कॉल ने। रे रॉक्सी मैथ्यू कॉल ने देवेंद्र लाल मेमोरियल मेडल पुरस्कार जीता है। थोड़ा देखते हैं क्या है ये, ठीक है। पुणे स्थित, पुणे में है ये, पुणे स्थित Indian Institute of Tropical Meteorology IITM के वैज्ञानिक रॉक्सी मैथ्यू कौर ने मेडल प्राप्त किया है। उन्हें पृथ्वी और अंतरिक्ष विज्ञान में उनके उत्कृष्ट शोध के लिए चुना गया है, ठीक है।
नेक्स्ट है अपना Alain Aspect, John F Clauser and Anton Zeilinger has jointly won the Nobel Prize in the field. Alain Aspect, John F Clauser, Anton Zeilinger ने संयुक्त रूप से किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जीता है? इन्होंने, इन तीनों ने फिजिक्स में जीता है। थोड़ा देखते हैं हम इनके बारे में, ठीक है। तो विनर है Alain Aspect, John F Clauser, Anton Zeilinger. इन्होंने फिजिक्स में जीता है, ठीक है। इनकी उत्कृष्ट भूमिका के लिए इन्होंने किसमें काम किया? क्वांटम, क्वांटम मैकेनिक्स में प्रयोग करने वाले, जिसने कंप्यूटिंग और क्रिप्टोग्राफी में तेजी से विकसित हुए अनुप्रयोग के लिए आधार तैयार किया था, इसीलिए इनको फिजिक्स में नोबेल प्राइज मिला है, ठीक है। नेक्स्ट है who has won the Nobel Prize in physiology और medicine for his discovery concerning the genomes of extinct hominins और ह्यूमन इवैल्यूएशन। किसने विलुप्त होमिनिन और मानव विज्ञान के जीनोम से संबंधित अपनी खोजों के लिए फिजियोलॉजी या फिर आप मेडिसिन में बोल सकते हैं, फिजियोलॉजी बोल सकते हैं या फिर मेडिसिन में बोल सकते हैं, नोबेल पुरस्कार जीता है, ठीक है, ह्यूमन इवैल्यूएशन में, ठीक। संवेते पाबो ने, संवेते पाबो ने, ठीक। तो संवेते पाबो ने जीता है फिजियोलॉजी और मेडिसिन में। इन्होंने क्या किया, मानव जाति के दो शुरुआती पूर्वजों की आनुवंशिक पहचान की खोज के लिए और मानव विकास प्रक्रिया पर एक नई प्रक्रिया खोलने के लिए इनको ये पुरस्कार दिया गया, ठीक। नेक्स्ट है who won the 2022 Nobel Prize in economic for research on bank and financial crisis. अब बात, अभी तो फिजिक्स की बात चली, मेडिसिन की बात चली, अब बात चल रही है बैंक और फाइनेंशियल क्राइसिस की। बैंक और वित्तीय संकट पर शोध के लिए अर्थशास्त्र में 2022 का नोबेल पुरस्कार किसने जीता है? अब बात चल रही है इकोनॉमिक्स की, ठीक है। तो ये जीता है बेन डॉगलस एंड फिलिप्स ने, Ben S Bernanke, Douglas W Diamond, Phillips H Dybvig, ठीक है। इन तीनों को आप ऐसे याद कर लीजिए, बेन, डगलस और फिलिप्स, इन तीनों को इकोनॉमिक्स में अवार्ड मिला है for bank and financial crisis. तो देखो बेन, डगलस एंड फिलिप्स, इनको मिला है इकोनॉमिक्स में, और किस वजह से मिला है? बैंकिंग और वित्तीय संकट पर शोध करने के लिए, ठीक। अब मैंने लिस्ट दे रखी है यहाँ पे, फिजिक्स में किसको मिला, केमिस्ट्री में किसको मिला। फिजिक्स का मैंने बताया एलियन, जॉन एंड एंटन को, एलियन, जॉन एंड एंटन को फिजिक्स में मिला अपने क्वांटम मैकेनिक्स के लिए, ठीक है। मेडिसिन मैंने बताया स्वांते पाबो को मिला ह्यूमन इवैल्यूएशन के लिए। इकोनॉमिक्स में मैंने बताया बेन, डॉगलस और फिलिप्स को मिला बैंकिंग के लिए, बैंकिंग और फाइनेंशियल क्राइसिस के लिए। अब आप याद कर लीजिए केमिस्ट्री का क्रायोलॉन, मॉर्टन एंड बैरी, लिटरेचर में एनी, पीस के लिए Alice Memorial and Centre for Civil Liberties. ठीक है, ये लिस्ट या तो आप फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर कहीं पे नोट डाउन कर लीजिए। अब देखिए ऑर्गेनाइजेशन भी है जिनको मिला है, ठीक है, जिन ऑर्गेनाइजेशन ने दिया है। नोबेल प्राइज इन लिटरेचर, ठीक है, लिटरेचर में जो नोबेल प्राइज मिलता है awarded by the Swedish Academy, Swedish Academy के द्वारा दिया जाता है। केमिस्ट्री में Royal Swedish Academy of Science. Peace में, ठीक है, पीस में जो नोबेल प्राइज मिलता है वो अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है? नॉर्वे नोबेल कमेटी के द्वारा। फिजियोलॉजी एंड मेडिसिन में कारोलिंस्का इंस्टीट्यूट के द्वारा। फिजिक्स में Royal Swedish Academy of Science, देखो केमिस्ट्री में भी और फिजिक्स में भी Royal Swedish Academy of Science के द्वारा दिया जाता है। <clears throat> सॉरी। और इकोनॉमिक्स में Sveriges Riksbank Bank of Sweden के द्वारा दिया जाता है। ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लिस्ट है, ऐसा पूछा जा सकता है कि कौन ऑर्गेनाइजेशन किस विभाग को देती है, ठीक है, अवार्ड, तो ये पूछा जा सकता है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप कहीं पे नोट डाउन कर लीजिए, फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक, नेक्स्ट है who among the following won the Change Maker Award at UN SDG Action Award 2022 at a ceremony in Bonn, Germany. निम्नलिखित में से किसने बॉन जर्मनी में एक समारोह में संयुक्त राष्ट्र एसडीजी एक्शन अवार्ड 2022 में चेंज मेकर पुरस्कार जीता? चेंज मेकर पुरस्कार, नाम से ही लग रहा है चेंज, कुछ चेंज किया होगा। ठीक, फिलहाल मैं बताती हूँ किसको मिला। सृष्टि बख्शी को मिला है ये अवार्ड। ठीक है, सृष्टि बख्शी को मिला। इस अवार्ड में क्या है, ये मेनली उन लोगों को दिया जाता है जो लोगों को प्रेरित करते हैं, लोगों को जुटाते हैं, ठीक है, और हर एक में बताते हैं हर एक को कि हम लोगों में कुछ ना कुछ ऐसी शक्ति है जो हम परिवर्तन कर सकते हैं। हर एक इंसान अपने में ही काबिल होता है। ठीक है, तो ये लोग ऐसे ऐसे व्यक्तियों को जुटाते हैं, उनको जोड़ते हैं, ये साबित करने के लिए कि हम में से प्रत्येक के पास परिवर्तनकारी कार्यवाही करने की शक्ति है। ठीक है, तो किसको मिला ये अवार्ड? 2022 का सृष्टि बख्शी को मिला। ठीक, तो अब देखते हैं ये इनको किसके लिए मिला। इनको लो, इनको मिला to raise awareness on gender based violence and inequality, लिंग आधारित हिंसा और असमानता पे जागरूकता बढ़ाने के लिए। वही इन्होंने भी कुछ बदलाव किया इक्वालिटी पे और जेंडर इक्वालिटी पे, हर किसी पे कह सकते हो आप, कोई भी टॉपिक उठा लीजिए, हर कोई जिस पे जिसको इंटरेस्ट है, कोई सफाई के लिए आवाज़ उठा सकता है, ठीक है, कोई इक्वालिटी के लिए आवाज़ उठा सकता है, कोई जेंडर के लिए आवाज़ उठा सकता है, तो हर किसी में ये कैपेबिलिटी है। ठीक है, तो यही इस बार के सृष्टि बख्शी को मिला। नेक्स्ट है who among the following has been named the winner of first ever Queen Elizabeth II Woman of the Year Award. निम्नलिखित में से किसे पहली बार महारानी एलिजाबेथ द्वितीय वुमेन ऑफ द ईयर पुरस्कार के विजेता के रूप में नामित किया गया है? ठीक है, सुएला ब्रेवरमैन को। ठीक है, सुएला ब्रेवरमैन को।
नेक्स्ट है who has been conferred with the thirty first Vyas Samman on 25 August 2022। 25 अगस्त 2022 को 31वें व्यास सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? जो इस बार का 25 अगस्त 2022 को व्यास सम्मान हुआ उसका थर्टी फर्स्ट एडिशन था, ठीक है, थर्टी फर्स्ट एडिशन था इस बार। वो किसको मिला? डॉक्टर असगर वजाहत को, ठीक है, डॉक्टर असगर वजाहत को। थोड़ा मेरा पेन काम नहीं कर रहा है, ठीक है, doctor A option, doctor Asghar Wajahat को ये पुरस्कार मिला थर्टी फर्स्ट का व्यास सम्मान, ठीक है। तो इनको अवार्ड मिला उनके नाटक महाबली के लिए। पूछा जा सकता है कि उनको किसके लिए मिला, उनके नाटक महाबली के लिए मिला, ठीक है। थर्टी फर्स्ट था ये तो व्यास सम्मान। अगर हम थर्टी की बात करें तो वो मिला प्रोफेसर शरद पागरे को उनके पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी नोवेल के लिए, ठीक है। और जो व्यास सम्मान है ये दिया जाता है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा, उन लोगों को दिया जाता है जिनकी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस होती है लिटरली वर्क इन हिंदी में, ठीक है, हिंदी में साहित्य में जिसका बहुत सुंदर काम रहा होता है, ठीक है। जैसा अगर इस बार को अजगर वजाहत को मिला इकतीसवां व्यास सम्मान उनके महाबली नाटक के लिए, ठीक। नेक्स्ट है which zoological park has been recognized as the best zoo in the country in September 2022। सितंबर 2022 में किस जियोलॉजिकल पार्क को देश के सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर के रूप में मान्यता दी गई है? ठीक है, Padma Naidu Himalayan zoological park Darjeeling. Darjeeling का जो Padma Naidu Himalayan zoological park है उसको best zoo in the country का अवार्ड मिला है, ठीक। नेक्स्ट है who among the following has been conferred with the annual Sahitya Puraskar of Lok Nayak Foundation in September 2022। निम्नलिखित में से किसे सितंबर 2022 में लोक नायक फाउंडेशन के वार्षिक साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ठीक है, तनकेला भरणी को, ठीक है। ये एक इंडियन राइटर है, स्क्रीन राइटर है, पोएट है, प्ले राइट है, डायरेक्टर हैं, जिन्होंने बहुत सारी तेलुगु फिल्म में काम किया है। इन्होंने सात सौ पचास, 750 से भी ज़्यादा तेलुगु, तमिल, कन्नड़, हिंदी भाषा में की फिल्मों में काम किया है, ठीक है। इन्होंने 3 बार अवार्ड भी जीता है, आंध्र प्रदेश स्टेट नंदी अवार्ड भी जीता है। तो इनको इस बार साहित्य पुरस्कार ऑफ लोक नायक फाउंडेशन से सम्मानित किया गया तनकेला भरणी जी को, ठीक है। इनके बारे में मैंने डिटेल में बता दिया, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लग रहा होगा ये वाली वीडियो, ठीक। तो ये हुआ था आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में एटीन्थ एडिशन था और यह पुरस्कार प्रतिवर्ष एक प्रख्यात तेलुगु लेखक या कवि या तेलुगु साहित्यिक के लिए सेवा करने वाले व्यक्ति को दिया जाता है, ठीक। Next one is which state has been accredited with the International Travel Award by the Pacific Area Travel Writer Association PATWA, जिसको पटवा बोलते हैं, इन सितंबर 2022। सितंबर 2022 में पैसिफिक एरिया राइटर एसोसिएशन पटवा द्वारा किस राज्य को इंटरनेशनल ट्रैवल अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है? ठीक है, तो ये किया गया है वेस्ट बंगाल को, ठीक है। किसको किया गया है? वेस्ट बंगाल को। इसमें क्या है, जो पतवा है ये एक ट्रैवल राइटर ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1998 में 1998 में स्टैब्लिश हुआ था और ये पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के साथ कोलैबोरेट करती है ताकि ट्रैवल एंड टूरिज्म को बढ़ावा दिया जाए, ठीक है। तो इस बार किसको मिला? वेस्ट बंगाल को मिला, ठीक है, वेस्ट बंगाल को मिला। थोड़ा पेन काम नहीं कर रहा है शायद ये आज, तो थोड़ा प्लीज़ एडजस्ट कर लेना, ठीक है। तो फिर भी मैं टिक कर दे रही हूँ, वेस्ट बंगाल को मिला, ठीक। नेक्स्ट है, who has been conferred with the France top civilian award Knight of the Legion of Honor in September 2022। सितंबर 2022 में फ्रांस के शीर्ष नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour से किसे सम्मानित किया गया है? स्वाति पीरामल को, ठीक है, स्वाति पीरामल को Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है। थोड़ा देखते हैं हम। प्रख्यात भारतीय वैज्ञानिक और पीरामल ग्रुप की उपाध्यक्ष स्वाति पीरामल को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया। उन्हें व्यापार, विज्ञान और भारत फ्रांस संबंधों को मजबूत करने के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए सम्मानित किया गया है, ठीक है। ये एक इंडियन साइंटिस्ट है और वाइस चेयरमैन है पीरामल ग्रुप की, उनका नाम है स्वाति पीरामल। इनको मिला है ये award Knight of the Legion of Honour, ठीक। नेक्स्ट है, which of the following company has been award the prestigious Rajya Sabha Kirti Puraskar by the Ministry of Home Affair Government of India for 2021 to 22। निम्नलिखित में से किस कंपनी को 2021-22 के लिए गृह मंत्रालय भारत सरकार द्वारा प्रतिष्ठित राज्यसभा कीर्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ठीक है, Garden Reach Ship Builder and Engineers Limited को, जी आर एस सी को, ठीक है। नेक्स्ट है, which international airport has been awarded the Airport Service Quality Award 2022 by the Airport Council International? Airport Council International द्वारा किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? ठीक है, एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी, क्योंकि एयरपोर्ट की भी अपनी अपनी सर्विस होती है, कोई बहुत अच्छी सर्विस देता है तो ये सारे कस्टमर्स के द्वारा, पैसेंजर्स के द्वारा दिया जाता है। एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी अवार्ड इस बार किसको मिला है? कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को, कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को, ठीक। नेक्स्ट है, which of the following has been conferred with the National Award for Excellence in CSR and Sustainability bestowed by ET Ascent in Bengaluru. निम्नलिखित में से किसको बेंगलुरु में ई टी एसेंट द्वारा सी एस आर और सस्टेनेबिलिटी में उत्कृष्टता के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ठीक है, नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन को।
National development NMDC को national award for excellence in CSR and sustainability का अवार्ड मिला है बेंगलुरु में। ठीक, नेक्स्ट है which country has won the United Nation award for its hypertension control initiative in September 2022? किस देश ने सितंबर 2022 में अपने उच्च रक्तचाप नियंत्रण पहल H C I, I S C I बोलते हैं इसको, के लिए संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार जीता है? किस कंट्री ने पूछ रखा है? इंडिया ने। ठीक है, इंडिया ने यूनाइटेड नेशन अवार्ड जीता है for its hypertension control initiative के लिए। नेक्स्ट है which of the following company has been awarded for the national energy leader award in September 2022? निम्नलिखित में से किस कंपनी को सितंबर 2022 में राष्ट्रीय ऊर्जा अग्रणी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ये सारे पीएसयूज को मिलता है ये award. National energy leader award है ये, इस बार 2022 में किसको मिला है? राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड को। राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड को नेशनल एनर्जी लीडर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक, अगर हम राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड का देखें, फाउंड हुआ था 18 फरवरी 1982 को, विशाखापट्टनम में हेडक्वार्टर है। अतुल भट्ट जी इसके चेयरमैन एंड एमडी हैं। Next one is who has been named as the recipient of Hermann Kesten Prize for the PEN Center in Germany, Darmstadt? Germany के डार्मस्टेट में पेन सेंटर द्वारा हरमन कैस्टन पुरस्कार, हेरमन कैस्टर पुरस्कार से प्राप्तकर्ता के रूप में किसे नामित किया गया? मीना कांडे स्वामी को। ठीक है, मीना कांडे स्वामी को हरमन कैस्टन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है which city of Madhya Pradesh won the best civic management of a tourism destination of India award in 2022? Madhya Pradesh के किस शहर ने 2022 में सर्वश्रेष्ठ भारत में पर्यटन स्थल का नागरिक प्रबंधन पुरस्कार जीता है? ठीक है, जहां टूरिज्म की बहुत अच्छी सुविधा है, टूरिस्ट को बहुत अच्छे से पेश किया जाता है, टूरिस्ट के साथ उनको अच्छी फैसिलिटीज़ दी जाती है, तो ये सारा पुरस्कार civic management of tourism destination of India वहीं को मिलता है। ठीक है, तो इस बार मध्य प्रदेश के किस सिटी को मिला है ये क्वेश्चन पूछ रखा है, इंदौर को। ठीक है, मध्य प्रदेश के इंदौर को civic management of tourism destination of India award 2022 से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है which of the following state has been awarded the Ayushman Utkrishtha award 2022 for adding various health facilities? निम्नलिखित में से किस राज्य को विभिन्न स्वास्थ्य सुविधाओं को जोड़ने के लिए आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? ठीक है, तो उत्तर प्रदेश को मिला है ये अवार्ड। तो उत्तर प्रदेश ने बहुत सारी वेरियस हेल्थ फैसिलिटीज़, बहुत सारी हेल्थ फैसिलिटीज़ जोड़ी है जिसमें उनको सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला राज्य माना गया है। ठीक है, आयुष्मान उत्कृष्टता अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया उत्तर प्रदेश को। ठीक है, नेक्स्ट है अपना which state receive the first prize in two category, the best adventure tourism destination and all around development of tourism for ministry of tourism. किस राज्य को पर्यटन मंत्रालय की ओर से दो श्रेणियों best tourism destination and all round development of tourism from the ministry of tourism से सम्मानित किया गया? दो अवार्ड मिला है, एक तो बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म डेस्टिनेशन और all around development of tourism from the ministry of tourism. कौन से राज्य को मिला है? ये उत्तराखंड को मिला है, ठीक है। उत्तराखंड वैसे ही अपना टूरिज्म प्लेस है, नॉर्थ में है, यहाँ क्या क्या नहीं है घूमने के लिए। पिंडारी ग्लेशियर है अपना, ठीक है, पिंडारी ग्लेशियर हो गया, औली हो गया अपना, मसूरी हो गया अपना, ठीक है, पूरा बुग्याल हो गया, यहाँ तो बहुत कुछ है घूमने के लिए। ऋषिकेश हो गया, ठीक है, आप ऋषिकेश भी जा सकते हैं, नैनीताल हो गया, अपना पूरा उत्तराखंड टूरिज्म से भरा हुआ है, ठीक है। इसीलिए यहाँ दो कैटेगरी के अवार्ड मिले उत्तराखंड को कि टूरिज्म में इतना अच्छा काम कर रहा है उत्तराखंड, है नी। तो, अ, बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म डेस्टिनेशन और all around development of tourism from the ministry of tourism से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है who has been conferred with the prestigious military award the Pingat Jasa Jamling Tentera on Meritorious Service Medal Military in September 2022। सितंबर 2022 में सिंगापुर के प्रतिष्ठित सैन्य पुरस्कार पिंगट जैसा जैमिलिंग तेंत्रा या मेधावी सेवा पद से किसे सम्मानित किया गया है? ठीक है, सुनील लांबा को, ठीक है, सुनील लांबा को। अब भारत के पूर्व नौसेना प्रमुख एडमिरल सुनील लांबा को राष्ट्रपति हलीमा याकूब द्वारा सिंगापुर के प्रतिष्ठित सैन्य पुरस्कार पिंगट जसा जैलिमिंग या मेधावी सेना पदक से सम्मानित किया गया है, ठीक है, सुनील लांबा जी को। नेक्स्ट है who among the following has awarded for outstanding season by winning the UEFA women player of the year prizes 2022। निम्नलिखित में से किसने यूईएफए, ये फुटबॉल से रिलेटेड है, यूईएफए महिला प्लेयर ऑफ द ईयर, यहाँ पूछ रखा है महिला प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार किसने जीता है इस सीजन का, ठीक है, तो ये जीता है एलिक्सिया पुटेलिस ने, एलिजा पुटेलिस ने। थोड़ा देखते हैं हम, तो यूईएफए में women player of the prize Alexia Putellas ने जीता है, जो कि स्पेन की हैं और ये बार्सिलोना टीम से खेलती हैं। वहीं अगर हम man player of the year की बात करें तो कारिम बेंजेमा ने जीता है, जो कि फ्रांस से हैं और ये टीम मैड्रिड से खेलते हैं, ठीक है। दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं पे नोट डाउन कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट है which district has been declared as the best aspirational district in India by NITI Aayog in August 2022। अगस्त 2022 में किस जिले को नीति आयोग ने भारत में सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित किया है? ठीक है, अपने हरिद्वार को। और हरिद्वार कहाँ है? उत्तराखंड में।
ठीक है, हरिद्वार जहाँ अपने सारे पाप धुलते हैं, ठीक है, वहाँ नीति आयोग ने भारत में सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित कर दिया है। थोड़ा देखते हैं, आकांक्षी जिला कार्यक्रम 2018 में शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य देश भर में 112 सबसे कम विकसित जिलों को प्रभावी ढंग से परिवर्तित करना है। तो हरिद्वार भी कम विकसित था तो उसे बहुत अच्छे से विकसित किया गया, काफ़ी अच्छा विकसित किया है, इसीलिए उसको ये अवार्ड मिला है। अगर हम नीति आयोग की बात करें, 1 जनवरी 2015 को फॉर्म हुई थी, नरेंद्र मोदी जी चेयरपर्सन है, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है, सीईओ इसके परमेश्वरम अय्यर जी है। ठीक है, नेक्स्ट है, in October 2022 who has named the International Hockey Federation goalkeeper of the year in man category. Again पुरुषों की श्रेणी में पूछा गया है कि International Hockey Federation goalkeeper of the year का अवार्ड किसे मिला अक्टूबर 2022 में। ठीक है, पी आर श्रीजेश को मिला, पी आर श्रीजेश को। ठीक है, तो हम थोड़ा देखते हैं, International Hockey Federation goalkeeper of the year man category में पी आर श्रीजेश को मिला। अगर वही हम hockey federation goalkeeper of the year women's category की मैं बात करें, सविता पुनिया को मिला। मैन कैटेगरी में प्रिया श्रीजेश को goalkeeper of the year hockey में, हाँ, और वुमेन कैटेगरी में goalkeeper of the year Savita Punia को। ठीक है, वहीं अगर F I H rising star of the year 2021 to 21 in women category, ठीक है, हॉकी की बात चल रही है, राइजिंग स्टार में किसको मिला वुमेन कैटेगरी में? मुमताज़ खान को। वहीं अगर राइजिंग स्टार में मैन कैटेगरी में बात करें किसको मिला? तिमोथी क्लेमेंट को। ठीक, नेक्स्ट है, who has been bagged the prestigious 2020 Dada Saheb Phalke award held in New Delhi in September 2022। सितंबर 2022 में नई दिल्ली में आयोजित प्रतिष्ठित 2020 दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसने प्राप्त किया? 2020 है, उस टाइम पे हुआ नहीं, अब हुआ वो। तो ये आप फोटो से ही देख सकते हैं, आप इनको बहुत अच्छे से जानते होंगे। बहुत ही अच्छी एक्ट्रेस थी ये, बहुत शानदार एक्ट्रेस थी आशा पारेख जी। इनको 2022 दादा साहब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया। अब थोड़ा हम वन लाइनर पे बात कर लेते हैं जरा। वन लाइनर में क्या है, 2023 breakthrough prize in mathematics for multiple discovery in theoretical computer science and mathematics. 2023 सैद्धांतिक कंप्यूटर विज्ञान और गणित में कई खोजों के लिए गणित में निर्णायक पुरस्कार। ठीक है, ये मैथ्स के लिए ही पूछा जा रहा है कि ब्रेक थ्रू प्राइज किसको मिला है, डैनियल ए स्पाइलमैन को। ठीक है, फिर है बेस्ट एक्टर है the prestigious Priyadarshini Academy Smita Patel memorial award 2022। Priyadarshini Academy Smita Patel memorial award 2022 में सबसे अच्छा अवार्ड, मतलब सबसे बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसको मिला? आलिया भट्ट जी को। ठीक है, नेक्स्ट है who won Emmy award for his narration in the Netflix documentary our great national park. Netflix documentary में अपने कथन के लिए एमी अवार्ड किसने जीता है? ठीक है, एमी अवार्ड किसने जीता है?
तो एमी अवार्ड जीता है our great national park documentary है, ये बनी है the former president of United State Barack Obama के, ठीक है। तो यहाँ तक के ये पूरी इन्फॉर्मेशन थी, होल इन्फॉर्मेशन थी आपके इस बार के अवार्ड के बारे में। उम्मीद करती हूँ आपको काफ़ी हेल्पफुल लगी होगी, काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो ज़रूर लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।